सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
अरे पाकिस्तान से भारत की क्या तुलना भाई? इतिहास होगा सब हिंदुस्तान जब चाहा तब बदल चुका, जब चाहेगा हिंदुस्तान तब बदल देगा। और पाकिस्तान से बर्बादी के कटोरा लेके देश में पैसे मांगने की कतार में पहुंच चुका है। अब वो अपने यहाँ के इंटरनल परिस्थितियों से बचने के लिए, ध्यान भटकाने के लिए हिंदुस्तान के खिलाफ जहर उगला करते हैं। जिस दिन कभी हिंदुस्तान की सेना का मूड खराब होगा फिर चखा दिया जाएगा मज़ा। हमें अपनी समस्याओं पे आज कंसंट्रेट करके आगे बढ़ना है। देखिए, संविधान में जो प्रक्रिया व्याप्त है, कांग्रेस पार्टी की वर्किंग कमेटी ने 370 पे अपना एक रेजोल्यूशन पास करके अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है। उसके बियॉन्ड अब कोई बयान की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ये भी सत्य है, ये भी तथ्यात्मक सत्य है कि बीजेपी के जम्मू कश्मीर के वरिष्ठतम नेता निर्मल सिंह जी ने धारा 370 के लगाए जाने का विरोध किया है कि जम्मू में इससे लोग ज़मीनें खरीद लेंगे, नौकरियों में लोग बाहरी लोग घुस आएंगे, यहाँ के लोगों को नुकसान हो जाएगा। तो वो खुद इस सरकार के इस लगाए गए इस प्रक्रियात्मक तरीके पे वो आवाज़ उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं निर्मल सिंह जी कि हम यहाँ पे इसमें चेंज लाएंगे कि कोई यहाँ पे ज़मीन न खरीद सके, कोई यहाँ पे नौकरी न कर सके। तो ये तो बीजेपी के अंदर से आवाज़ भी उठ रही है जम्मू कश्मीर के नेताओं के बीच से। देखिए, जो बीजेपी से विचारात्मक रूप से सहमत नहीं है, असहमत है, राजनीतिक रूप से विरोधी है, वो किसी को बीजेपी छोड़ने वाली नहीं है, ना छोड़ रही है, सबको तंग कर रही है। और बीजेपी की अपनी एक विंग बन के रह गई है, इनकम टैक्स, सीबीआई, ईडी, चुनाव आयोग, ये सब, और विपक्ष को दबाने का भरपूर प्रयास कर रही है, दबा रही है, हर तरह से दबा रही है।
सर आज जे, जे।
नहीं, बैठक किए हैं वो लोग, मंत्रालय में बैठे हैं, बैठक किए होंगे, किस बात के किए होंगे हमें इसकी जानकारी नहीं है। लेकिन जो दिख रहा है, जैसे वहाँ के चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी आकर के बोले कि हम सब उठा रहे हैं बैन को, लिफ्ट कर रहे हैं संचार सेवाओं को, व्हाट्सएप को, एसएमएस को, मेल को, टेलीफोन को, लेकिन कुछ ही घंटे बाद फिर सब इम्पोज कर दिया, रोक दिया।
तो कहीं ना कहीं समस्या अभी भी वहाँ पे है। जिस तरह से ये बता रहे हैं स्थिति नॉर्मल, उस तरह से नहीं है। क्यों वहाँ के स्थानीय कांग्रेस के नेताओं को पत्रकार वार्ता करने पे जो वहाँ के प्रवक्ता थे उनको क्यों अरेस्ट किया, क्यों उठाया? वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष मीर साहब को क्यों अरेस्ट कर रखा है? वहाँ के नेताओं को क्यों अरेस्ट कर रखा है? सब कुछ नॉर्मल नहीं है तभी तो कर रखा है। वो मीटिंग करके जो कहते रहे।